गॉलियर के महराजपुरा थाना छेद्र के एरपोर्ट के पास एक यूवक की संदिक्द परिस्तितियों में लाश मिली है। मृतक के गले और शरीर के अन्य हिस्सों में चोटो के निशान है जिससे यूवक की हत्या की आशन का जताई गई है। मृतक का नाम उपेंद्र यादव वताय जा रहा है जो की भिंड का रहने वाला है। बता दें, पूर में मृतक के पिता की भी हत्या हुई थी। मामले पर पुलिस का कहना है कि पोस्टमॉटम रिपॉर्ट आने के बाद कुछ धाराएं बढ़ सकती है। फिलाल महराजपुरा पुलिस ने मर्ग कायम कर जहांच परताल शुरू करती है। पुरानी रंजिस भी है, इसके पता का भी मडर हुआ था। और चूक वहां लिलवारी में रेत खरान का काम है। वह सकता है किसी आदबी ने पलानिंग करके उसका मडर किया गया है। सूचना तो मेरे भाइपर फोन गया था। कि यहां यह अनिसनल सहाग मैं रिश्तेदार है, तो जैसे इसके जेव से आदार कांट मला तो ऊटलाहांतो पाल पालाया, कि जो पेंद यादव कि लिलवारी का यादव है अपना कोई रिष्तिदा लगता है तो मेरे बाई तो अधर से पहुन गया उनने का नहीं जो अपना ही साला है किसी पर संदे बगर आपको संदे तो है अब अब संदे है तो थोड़ा सा हम लोग वैट के बात करके फिर बताते है अब ही जे हाइवे पर जो पैट्रोलिंग वाली हाइवे वालों की गारी चलती है उनके ड्रावर ने जो रोट उपीसर है उनको एक डेड़ बोडी दिखी थी तो उनने सूचना दिये तो अभी जांच पढ़ताल कर रहे है तो जो जो डेड़ बोडी अग्याद थी वो हो गई है ओपेन यादब नाम का विक्ति है तेश साल का जो रहने वाला बेंड़ चले के ग्राम असवार में पढ़ता है लिलवारी थानोगी वहां करें अभी इसकी जांच चाहिए अब जो इसको देखके तो लग रहा है कि हत्या हुई है और संभावना उसके गलाला अभी प्याम में भोग जो वीड़ चाहिए